महाराज जी, थोड़ा आपसे जानकारी चाहिए थी कि आप ये जो कार सेवक रहे हैं उन्नीस सौ चौरासी में, और ये सब जो है ये क्या-क्या है और किस-किस चीज यहाँ पर रखा गया है, कब तक राम मंदिर में ये जाएगा?
हाँ, सर्वप्रथम आप लोगों को मेरा प्रणाम और जय श्री राम, नमस्कार। मैं, मेरा नाम रामफल प्रजापति, गायत्री नगर, रिसिया बहराइच, उत्तर प्रदेश का निवासी हूँ। मैं चौरासी से एक सात अक्टूबर से Ram Janmabhoomi में ताला लगा था, तो माता जानकी जी रथ सजा करके राम पैणी पे मैदान था, वहीं पे कार्यक्रम किया। हमको एक, एक तारीख को, एक अक्टूबर को मैं डिग्री कॉलेज का चपरासी था, प्रोफेसर के मेज पर पर्चा पाया, तो मैं एक ही तारीख से राम मंदिर का पर्चा ताला खोलने का प्रचार, रात में कॉलेज से छुट्टी मिलती थी, रात में जाकर के अपने गांव में ग्यारह बजे, दस बजे बाद, बारह बजे बाद प्रचार प्रसार करता था। चौरासी से मैं कार सेवक रहा और चौ-,
कार सेवक रहे और आज सफलता, सफलता आज मिली, कितना खुश है ये आंख ने दिख ली,
उस समय भी मिली। चौरासी में मैं हमने आंदोलन किया, रथ के द्वारा यहाँ बताया गया था, संकल्प दिलाया गया गंगा जल और सरजू जल लेकर के कि ये भीड़ दिखाने से काम नहीं चलेगी, जरूरत पड़ेगा तो तन मन धन सब लगाना पड़ेगा। और दो बसें हमारे वहाँ से डेढ़ सौ लोग आए थे, सभी लोग चले गए, लेकिन मैं सात दिन रथ के पीछे चलता रहा। सात दिन में लखनऊ पहुँचा। सरकार ने कुछ नहीं सुना हम लोगों का, करीब लाखों के और डेढ़ लाख की संख्या में जा गए हम लोग। सरकार से अन्याय विनय करने, माता जी जानकी जी अन्याय विनय करने के लिए कि कारण बता दो, किस कारण ताला लगा, हम लोग उपाय सोच लेंगे। उस समय मुख्यमंत्री नारायण दत्त तिवारी थे, वो भाग गए दिल्ली, लेकिन उनका कोई मंत्री चपरासी तक नहीं पूछने आया। तो वहीं से घोषणा की गई कि अब अगला कार्यक्रम हम लोग दिल्ली में ही करेंगे और ये रथ रुकेगा नहीं, दिल्ली जाएगा। और दो दिसंबर चौरासी को रामलीला ग्राउंड में विराट हिंदू महासंत सम्मेलन होगा। लेकिन ये इकतीस अक्टूबर को इंदिरा जी मार दी गई, इसके कारण पूरे देश में भय व्याप्त था। मैं जिले से अकेले गया था दिल्ली रामलीला ग्राउंड में राम के कार्यक्रम में।
सफलता मिल गई, आपने आंखें, आपकी आंखें देख ली,
उसका परिणाम ये हुआ कि छियासी में कांग्रेस की सरकार रही, केंद्र में र-, कार्यवाहक प्रधानमंत्री राजीव गांधी थे और राज्य में वीर बहादुर सिंह कांग्रेस के म-, मुख्यमंत्री थे, लेकिन उनको छियासी में Ram Janmabhoomi का ताला खोलना पड़ा। वो पहली सफलता मिली। और पुनः पाँच अक-, अप्रैल सत्तासी को मंदिर बनवाने का संकल्प दिवस लेने के लिए हम सभी कारसेवकों को पुनः बुलाया गया। हम लोग आकर के सरजू के किनारे संकल्प लिए राम मंदिर के लिए कि हम लोग तन मन धन लगा करके अब राम मंदिर को ता-, मुक्त कराएंगे और, और यहाँ पर भव्य इस ढांचे को हटा करके भव्य मंदिर बनाएंगे। ये संकल्प हम लोगों ने लिए।
अब मंदिर तो बन रहा है, अब तो प्रतिष्ठा होने वाला है, अब क्या-क्या है थोड़ा हमें बता दीजिए।
अब मंदिर बन रहा है। हाँ हाँ, ये जो आया है आपको मैं बता रहा हूँ, एक सौ नौ कलश में जोधपुर संदीपन मुनि गौशाला राजस्थान से एक सौ नौ कलश में छः कुंटल तीस किलो घी नौ साल से बटोर करके वो लाए हैं। उनके गुरुजी कह गए थे, मतंग ऋषि की तरह सबरी को आश्वासन दे गए थे कि आपके समय में राम मंदिर बनेगी, आप राम मंदिर देखोगे। तो 9 साल से वो घी बटोर करके 6 कुंटल 30 किलो घी ला करके यहाँ श्री राम महायज्ञ 14 तारीख से प्रारंभ होने वाला है जन्मभूमि में, उसके लिए वो घी लेकर के आए। इसमें 5 प्रकार की औषधियाँ पड़ी हैं, जो घी दसों साल खराब नहीं होगा।
ये कब तक, ये कब तक जाएगा राम मंदिर?
ये अब 14 से यज्ञ होने वाला है, बस चला जाएगा। राम 108 कुंडी यज्ञ होने वाला है Ram Janmabhoomi के अंदर, 7 दिन चलेगा, आठ बाईस तारीख तक चलेगा।
आपकी, आपकी तो तजुर्बा ये कहता है कि आपने जन्मभूमि आंदोलन में भी शामिल हुए और इसके बाद जो सफलता मिली,
हाँ, सब आपके आशीर्वाद से गोली चली, गोली नहीं लगी, आपके दर्शन होना था इसलिए मैं बच गया। और सारे कार्यक्रम में मुलायम सिंह ने 90 में रामज्योति बुझाती, उत्तर प्रदेश में कहीं भी रामज्योति नहीं बटी, सारे कार सेवक गिरफ्तार। लेकिन मैं चैलेंज के साथ अपने ब्लॉक के 100 गांव में 85 गांव में रामज्योति पहुंचाई। बस थोड़ा रूप बदल करके हनुमान जी की तरह मैंने सुझाव दिया कार्यकर्ताओं को, बड़े अधिकारियों को कि हनुमान जी लंका गए तो छोटा रूप बना लिया था और पूरा लंका घूम आए। तो अब राम ज्योति का रूप आग बना लो, दीपक बुझा देता है और गिरफ्तार कर लेता है, और आग बना करके उस दीपक से जला करके गुप्त रूप से ले राम ज्योति हम जो ले गए उससे आग बना करके डिब्बे में भर करके और पूरे ब्लॉक में आग बैठा पहुंचा दिया।
भव्य सफलता आपको मिल गई है, अभी सभी सनातनियों को मिल गई है, अनुभव कैसा है?
ये पूरे 500 साल की गुलामी का हम लोगों का कलंक मिटाया, कुल मुगलों का कलंक मिटाया और भगवान राम पधार रहे हैं।
खुश
सारा विश्व खुशहाल है, राममय हो गया है और भारत तो राममय है ही है, अयोध्या के लोग राममय है, आप लोग भी राममय है, आप लोग कोट कोट प्रणाम।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।